Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम हरियाणा के वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान Trick se याद करेंगे और एक बार आप इन Trick को याद कर लेंगे तो एग्जाम में आप जो है इसमें कभी गलती नहीं करेंगे। इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, इसमें आपके ये दो क्वेश्चन है। हरियाणा में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? दो राष्ट्रीय उद्यान है। और कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? आठ वन्य जीव अभ्यारण्य है। अब देखते हैं इनको Trick se कैसे याद करें। सबसे पहला आपका वन्य जीव अभ्यारण्य है छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य है। ये कहां पर है? कुरुक्षेत्र में। इसके लिए Trick याद करेंगे कि कुरुक्षेत्र में कौरवों ने अभिमन्यु को छल से मार दिया था। अभिमन्यु को जो है कुरुक्षेत्र में घेर कर जो सभी कौरवों के महायोद्धा थे उन्होंने छल से जो अभिमन्यु को मार दिया था। तो छल से आप याद करेंगे छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य और कहां पर मार दिया था? कुरुक्षेत्र के युद्ध में। तो छिलछिला वन्य जीव अभ्यारण्य कहां पर है? कुरुक्षेत्र में है। नेक्स्ट है कलेसर वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि यमुनानगर में है और कालेसर राष्ट्रीय उद्यान ये भी यमुनानगर में है। इसके लिए Trick याद करेंगे कि यमुना के पानी में इतना प्रदूषण हो गया है कि इसमें नहाने के बाद सबके सिर काले हो जाते हैं। कहां पर प्रदूषण हो गया? यमुना के पानी में, और उसमें नहाने के बाद क्या हो जाते हैं? सिर काले हो सकते हैं। तो सिर काले से आपका आएगा कालेसर और यमुना के पानी से आप याद रखेंगे यमुनानगर। तो ये कहां पर है? यमुनानगर में है। और वहीं हरियाणा का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? कालेसर वन्यजीव अभ्यारण्य। और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? ये प्रसिद्ध है लाल जंगली मुर्गों के लिए। और वहीं दिसंबर 2003 में इसे राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया। नेक्स्ट है बीर शिकारगाह वन्यजीव अभ्यारण्य, ये पंचकुला में है। और खोली रैतान वन्यजीव अभ्यारण्य ये भी पंचकुला में है। इसके लिए आप Trick याद करेंगे, दोनों के लिए एक ही Trick है। अपने पांच पशुओं का शिकार हुआ देखकर मालिक का खून खौल उठा। तो कितने पशुओं का? पांच पशुओं का। पांच से आप याद रखेंगे पंचकुला। पांच पशुओं का शिकार हुआ देखकर, शिकार से आप याद रखेंगे बीर शिकारगाह वन्यजीव अभ्यारण्य। पांच पशुओं का शिकार हुआ देखकर मालिक का खून खोल उठा, खोल से आप याद रखेंगे खोली रैतान वन्यजीव अभ्यारण्य। तो आपको ये Trick याद रखनी है, इसमें आपके जो है ये दोनों कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट है नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य, ये कहां पर है? रेवाड़ी में। तो इसके लिए Trick याद रखेंगे, नहा कर रेवड़ी खाएंगे, नहा कर रेवड़ी खाएंगे। नहा से आप याद रखेंगे नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य और रेवड़ी से याद रखेंगे रेवाड़ी।
नेक्स्ट Trick है अबूब शहर वन्य जीव अभ्यारण्य है। ये कहां पर है? सिरसा में है। इसके लिए Trick याद रखेंगे, अब्बू का सिर हमेशा गर्व से ऊंचा रखेंगे। अब्बू का सिर हमेशा गर्व से ऊंचा रखेंगे। अब्बू से आप याद रखेंगे अबूब शहर और सिर से याद रखेंगे सिरसा। नेक्स्ट है भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य और खापड़वास वन्य जीव अभ्यारण्य, ये दोनों झज्जर में है। तो आप केवल ये याद रखेंगे जिनके पीछे वास लगा है ये दोनों कहां पर है? झज्जर में है। जिनके पीछे वास लगा हुआ है भिंडावास और खापरवास, तो ये आपके दो ही हैं ऐसे जिनके पीछे वास लगा है और दोनों कहां पर है? झज्जर में है। वही भिंडावास वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना 3 जून 2009 को की गई थी और खापरवास, खापड़वास वन्य जीव अभ्यारण्य की स्थापना इसका मान्यता प्राप्त मिली थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट है सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये कहां पर है? गुरुग्राम में है और ये अपने साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है। इसके लिए Trick याद करेंगे, सुल्तान अपने गुरु का सम्मान करता है। सुल्तान अपने गुरु का सम्मान करता है। सुल्तान से याद करेंगे सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान और गुरु से याद करेंगे गुरुग्राम। नेक्स्ट है बीर बारा वन्य जीव अभ्यारण्य, कहां पर है? जींद में है। तो इसके लिए Trick याद करेंगे, वीर लोग जिंदा दिली से जीते हैं। वीर लोग जिंदा दिली से जीते हैं। वीर से याद रखेंगे वीर बारा और जिंदा दिली से याद करेंगे जींद। तो बीर बारा वन्य जीव अभ्यारण्य कहां पर है? जींद में। वीर लोग जिंदा दिली से जीते हैं। नेक्स्ट आपका एक है सरस्वती वन्य जीव वन्य अभ्यारण्य, तो ये कहां पर है? कैथल में है और इसको मान्यता प्राप्त हुई है जुलाई 1988 में। वहीं हरियाणा में जो है तीन मिनी चिड़ियाघर है, पीपली में, पीपली कहां पर है? कुरुक्षेत्र में, रोहतक में और भिवानी में। और हिसार जिले में एक हिरण पार्क भी है। हिरण पार्क कहां पर है? हिसार जिले में है। वहीं पीपली मिनी चिड़ियाघर की बात करें तो यह कुरुक्षेत्र में है और यह उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था। रोहतक मिनी चिड़ियाघर यह उन्नीस सौ छियासी में स्टार्ट किया गया था। वहीं भिवानी मिनी चिड़ियाघर यह उन्नीस सौ बयासी में स्थापित किया गया था। हिसार हिरण पार्क इसे 1970 में स्थापित किया गया था। हिसार हिरण पार्क 1970 में। वहीं कुछ प्रजनन केंद्र भी देखते हैं तो चिंकारा प्रजनन केंद्र ये कहां पर है? कैरू में। कैरू कहां पर है? भिवानी में। चिंकारा प्रजनन केंद्र भिवानी, कैरू भिवानी। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र ये कहां पर है? भोर सैदान, और ये कहां पर है? कुरुक्षेत्र में। भोर सैदान कहां पर है? कुरुक्षेत्र में। आप भोर सैदान भी याद रखें और जिला भी याद रखें।
गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र ये कहाँ पर है? पिंजौर में। गिद्ध संरक्षण एवं पिंजौर प्रजनन केंद्र पिंजौर में। तीतर प्रजनन केंद्र ये कहाँ पर है? मोरनी में। मोरनी कहाँ पर है? पंचकुला में। तीतर प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? मोरनी में, पंचकुला में। तो वहीं आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। साथ ही study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.